लिखा गया है तो हैड वाला जो सेंटेंस बनेगा वो बाद में बनेगा, यानी यहाँ बनेगा। अगर पहले लिखा गया है तो हैड वाला सेंटेंस मेरे आने के पहले तुम जा चुके थे। इस तरह के सेंटेंस जो होते हैं वो Past perfect Tense में ही आते हैं दोस्तों, और आप लोग बचपन से ही इस तरह के सेंटेंस को देखे होंगे जिसको पढ़ने में या पढ़ाने में या समझने में बहुत कठिनाई होती है। तो उसको मैं एकदम जीरो लेवल पे ब्रीफ करके समझाना चाहता हूँ, बस ध्यान से देखो। लिखा गया है कि अगर अफर्मेटिव वाक्यों में पहले समाप्त होने वाले कार्य के, ठीक है, अफर्मेटिव वाक्य में जो है वो पहले जो कार्य जो समाप्त होगा उसमें हम सब्जेक्ट के साथ हैड का यूज करते हैं, जैसा कि मैंने रूल में भी लिखा है, देखते जाओ। सब्जेक्ट के साथ हैड का यूज करते हैं एंड उसके बाद हम क्रिया की कौन सी फॉर्म लगाते हैं, थर्ड फॉर्म लगाते हैं, ठीक है। उसी तरह से अगर हम एग्जाम्पल यहाँ पढ़ें तो यहाँ पे क्या लिखा है, मेरे आने के पहले, मेरे आने के पहले तुम जा चुके थे। अब इसमें क्या लिखा गया है कि जो कार्य पहले समाप्त हुआ है, पहले समाप्त होने वाले कार्य। अब आप इस सेंटेंस को पढ़ो तो लिखा गया है मेरे आने के पहले, मेरे आने के पहले तुम जा चुके थे, तो काम कौन सा पहले हुआ, आना या इसका जाना? तो तुम जा चुके थे मतलब काम पहले ही हो गया था, ठीक है। मतलब मेरे आने के पहले तुम जा चुके थे मतलब काम क्या हो गया था, तुम्हारा जाना जो है वो क्या हो गया था, पहले का हुआ था। तो यही चीज़ है कि जब हमें ये पता चल जाए कि पहले समाप्त होने वाला कार्य कौन सा है तो उसके सब्जेक्ट के साथ हम हैड यूज करेंगे, जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है। एंड वर्ब की हम कौन सी फॉर्म यूज करेंगे, थर्ड फॉर्म यूज करेंगे, और साथ में हम क्या यूज करेंगे, ऑब्जेक्ट। उसके बाद बिफोर या आफ्टर जो भी यूज करना है उसको यूज करेंगे, बट कंडीशनल चीज ये है कि आफ्टर यहाँ पे नहीं यूज होता है, उसके लिए मैं बताऊंगा अभी, ये ध्यान से समझिएगा, मैंने इसलिए ऑप्शनल रखा है इस चीज़ को। थर्ड फॉर्म लगाया जाता है। जो कार्य बाद में समाप्त होता है उससे, उसमें क्रिया की सेकंड फॉर्म लगाई जाती है। अब देखो दूसरी भाषा में अगर मैं कहूं कि तो जो कार्य पहले समाप्त होता है, ध्यान से समझना, जो कार्य पहले समाप्त होता है वो बनाया जाता है Past perfect Tense में, और जो कार्य बाद में समाप्त होता है उसे बनाया जाता है पास्ट इंडिफिनिट टेंस में, ठीक है। दोनों पास्ट में ही बनेंगे, याद रखना, क्योंकि जब हम क्रिया की सेकंड फॉर्म यूज करते हैं तो वो मैंने आपको इंडिफिनिट में बताया था, ठीक है। तो कंफ्यूजन नहीं होनी चाहिए। जब भी जो काम पहले हो रहा है उसे हम कहाँ बनाएंगे, परफेक्ट टेंस में। भाई सिंपल सी बात है, काम समाप्त हो चुका है, इसका मतलब ये हो गया कि हम कहीं ना कहीं इसको प्रेजेंट, Past परफेक्ट यानी काम हमारा परफेक्ट रूप से ख़त्म हो चुका है, सो that's why इसको हम पहले बनाएंगे, ठीक है। और जो काम बाद में ख़त्म हो रहा है उसको हम कहाँ बनाएंगे, तो बाद में ख़त्म हो रहा है। देखो हमें शब्द क्या इस्तेमाल हो रहा है, हो रहा है, इसका मतलब क्या होता है दोस्तों कि इंडिफिनिट का मतलब होता है कि वो काम अभी वर्तमान में भी हो रहा है, इस तरह की चीज़ें, ठीक है। तो यहाँ पे देखते हैं, अब लिखा गया है दूसरा रूल, यदि वाक्य में पहले पूर्व शब्द आया, जैसा कि यहाँ पे आया है, ठीक है, तो पहले समाप्त होने वाले कार्य प्रिंसिपल क्लॉज की श्रेणी में आते हैं। देखो प्रिंसिपल क्लॉज का मतलब क्या होता है कि ये जो क्लॉज होंगे ये पूरी की पूरी तरह स्वतंत्र होंगे। सबऑर्डिनेट क्लॉज और प्रिंसिपल क्लॉज में फर्क ये होता है कि ये इन ये कहते हैं इंडिपेंडेंट क्लॉज के रूप में जाना जाता है और इसे डिपेंडेंट क्लॉज के रूप में जाना जाता है। मतलब क्या समझते हो? मतलब ये होता है कि जो कार्य पहले होगा उसके पहले कोई भी कंजंक्शन, जैसा कि बिफोर और आफ्टर क्या है, कंजंक्शन है, तो जो काम पहले समाप्त होगा, जैसे तुम्हारा जाना पहले समाप्त हुआ तो हम जब इसको बनाएंगे तो हम लिखेंगे you had, you had gone, तुम जा चुके थे, ठीक है। तो ये हो गया हमारा प्रिंसिपल क्लॉज। और प्रिंसिपल क्लॉज की सबसे बड़ी पहचान होती है कि इसके पहले कोई भी कंजंक्शन नहीं आता है। और सबऑर्डिनेट क्लॉज की सबसे बड़ी पहचान होती है कि उसके पहले कंजंक्शन आता है, जैसा कि हम यहाँ पे लिखेंगे बिफोर। अब देखो यहाँ पे हमने क्या लिखा, तुम जा चुके थे, मतलब यू हैड गॉन बिफोर, तुम जा चुके थे किसके पहले, बिफोर आई केम। कम का सेकंड फॉर्म क्या होगा, केम। तो इस तरह से हमारा सेंटेंस बनेगा you had gone before I came, ठीक है, मतलब तुम जा चुके थे कब, मेरे आने के पहले। तो मैंने क्या समझाया यहाँ पे आपको प्रिंसिपल क्लॉज या याद हो या नया हो, बस आप सीधी भाषा में समझो, जो काम पहले समाप्त होगा उसको हम पहले बनाएंगे, और उसको जब हम पहले बनाएंगे तो सबसे पहले हम क्या यूज करेंगे, हैड यूज करेंगे, याद रखना इस चीज़ को, ठीक है। और जो बाद में समाप्त होगा उसको हम बाद में बनाएंगे, और उसमें हम क्या यूज करेंगे, उसमें हम वर्ब की सेकेंड फॉर्म या दूसरी भाषा में पास्ट इंडिफिनिट टेंस में हम उस काम को बनाएंगे। नेक्स्ट हम रूल देखते हैं इसी से रिलेटेड, जैसे जहां जैसे यहाँ पे हमने पढ़ा कि अगर वाक्य में पहले या पूर्व आए तो उसी तरह से अगर वाक्य में बाद आए तो उसको कैसे बनाएंगे। तो जैसा कि रूल नंबर सेकंड लिखा गया है, यदि वाक्य में पश्चात, बाद या की शब्द आया हो तो बाद में समाप्त होने वाला कार्य क्लॉज, प्रिंसिपल क्लॉज होगा। इसका मतलब ध्यान से समझना। अब देखो यहाँ पे प्रिंसिपल क्लॉज पे आप फोकस ही कम करो, आप कंफ्यूज हो जाओगे प्रिंसिपल क्लॉज और सबऑर्डिनेट क्लॉज में, तो इसके रूल पे छोड़ दो। मैं सीधी सीधी आपको एक, एक एग्जांपल मैंने पहले का बताया, एक एग्जांपल मैं आपको बाद का बताता हूँ। यहाँ पे बाद यूज किया गया। अब आपको सिंपल सा सिर्फ ये निकालना है कि कौन सा काम पहले हो रहा है। जैसे लिखा गया ना, तुम्हारे जाने के बाद वह स्कूल गया, तो उसका स्कूल जाना पहले हुआ है या तुम, तुम्हारा जाना पहले हुआ है? तो तुम्हारे जाने के बाद मतलब तुम जब चले गए थे तब वह स्कूल गया था, तो कौन सा काम पहले हुआ, तुम्हारे जाने के बाद। तो इस काम को हम सबसे पहले किसमें बनाएंगे, इस वाले फॉर्मेट में बनाएंगे, मतलब हैड के साथ वर्ब की सेकंड थर्ड फॉर्म यूज करेंगे, ठीक है। मतलब यू हैड गॉन, तुम्हारे जाने के बाद यू हैड गॉन, ठीक है, यू हैड गॉन जब तुम्हारे जाने के बाद आफ्टर आफ्टर ही आफ्टर सॉरी यहाँ पे इस तरह से बनेगा। तो ये पूरा सेंटेंस दोस्तों इस तरह से बनेगा कि सबसे पहले हमें क्या बनाना होगा, तुम इस, वह स्कूल गया था। जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे होगे प्रिंसिपल क्लॉज में लिखा गया है कि जो बाद में काम समाप्त होगा वो प्रिंसिपल क्लॉज होगा। मतलब इसके साथ, मतलब जो बाद में काम समाप्त हुआ इसके साथ कोई भी कंजंक्शन यूज नहीं हुआ, एज लाइक इट इज, जैसे मैंने आपको बताया बिफोर या आफ्टर। तो इस तरह से तो हम लिखेंगे इसको इस तरह से ना बनाते हुए हम किस तरह से लिखेंगे, हम लिखेंगे वह स्कूल गया था, मतलब he went to school, he went to school, ठीक है, ठीक है, he went to school after you had gone, after you had gone, ठीक है। इस चीज को याद रखना आप लोग, जब भी बिफोर यूज करोगे तो ये हैड वाला सेंटेंस पहले आएगा और अगर आफ्टर यूज करोगे तो हैड वाला सेंटेंस बाद में आएगा। सीधी भाषा में समझो, आफ्टर का मतलब बाद होता है, यानी हैड वाला हमारा कहाँ आएगा, बाद में आएगा, यानी Past perfect Tense वाला जो भी चीज़ें हैं वो बाद में आएंगी। और जब बिफोर यूज करेंगे तो ये पास्ट परफेक्ट वाला कहाँ आएगा, पहले आएगा। तो इस दोनों चीज़ों को आप अपने दिमाग में रख सकते हो। कुछ एग्जाम्पल्स दिए गए हैं जिनको हम लोग देखते हैं नीचे। जैसा कि लिखा गया है, तुम्हारे जाने, तुम्हारे आने के पहले मैं घर जा चुका था। तो सबसे पहले काम कौन सा खत्म हुआ है, मैं घर जा चुका था, तो यानी आई हैड गॉन, बिफोर आया है देखो, इसलिए ये हैड वाला बिफोर में बन गया है, यानी पहले ही बन गया है। यू केम, ठीक है। उसके बाद दिया गया है यह, वह यह समाचार पहले ही सुन चुका था, he had already heard the news, ठीक है। यहाँ पे हम पहले के लिए बिफोर यूज नहीं करेंगे, यहाँ पे ऑलरेडी हम यूज करेंगे। मतलब जैसे तुम लोग कहते हो ना, हम ये पहले ही जानते थे, तो ऑलरेडी, इसका मतलब ऑलरेडी, ठीक है। नेक्स्ट दिया गया है तुम्हारे आने से पहले मैंने यह काम समाप्त कर लिया था। तो तुम्हारे आने से पहले मैंने यह काम समाप्त कर लिया था, यानी I had finished my work before, before यानी देखो ये बिफोर लगा, इसका मतलब ये पहले बनेगा, ठीक है। जब यहाँ पे बाद में लिखा हो तो इसका मतलब ये हैड वाला सेंटेंस कहाँ बनेगा, बाद में बनेगा। जैसा कि यहाँ लिखा गया है वर्षा होने से पहले हम घर जा चुके थे, तो पहले लिखा है, इसका मतलब हैड वाला पहले बनेगा। We had reached home before it rained, ठीक है। मैंने वर्षा से रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट था वो मैंने आपको पिछले वीडियोज में समझा दिया है। मैं स्टेशन पहुंचने से, मेरे स्टेशन पहुंचने से पहले, देखो यहाँ भी बिफोर आ गया, इसका मतलब हैड वाले सेंटेंस पहले बनेगा। The train had started before I reach the station, ठीक है। नेक्स्ट हम देखते हैं अगर नेगेटिव इसी में पूछा जाए तो हम क्या यूज करेंगे। तो दोस्तों नेगेटिव सेंटेंस का जो रूल लिखा गया है, देखो मैंने जैसा कि आपको बताया कि अगर बिफोर हमारे सेंटेंस में दिख रहा है तो हम हैड वाला सेंटेंस पहले बनाएंगे। जैसा कि यहाँ पे आपको पहले एग्जाम्पल में दिख रहा होगा कि यहाँ पहले लिखा गया है, इसका मतलब जो काम पहले समाप्त हो रहा है उसको हम पहले बनाएंगे और उसको हैड के साथ बनाएंगे, ठीक है। और जब आपके साथ आफ्टर दिख रहा है तो इसका मतलब हम जो हैड वाला सेंटेंस है उसको बाद में बनाएंगे, ठीक है। तो हम इसको देखते हैं कैसे।
तुम्हारे आने के पहले मैं घर जा चुका था, तो मेरा घर जाना जो है ना वो पहले ही खत्म हो चुका था, यानी पहले समाप्त हो जाएगा, ठीक है। तो आई हैड, ठीक है, देखो यहाँ पहले है इसलिए बिफोर हम हैड वाला पहले बनाएंगे। I had gone to home, ठीक है। अब अगर यही निगेटिव हो, जैसे तुम्हारे आने के पहले मैं घर नहीं जा चुका था, अगर नहीं लिखा हो तो हम यहाँ पे क्या यूज करेंगे, not use करेंगे। I had not gone to home before, before you came, before you came. अब यही सेंटेंस देखो दोस्तों, अगर आपका बाद के साथ लिखा हो, जैसा कि मैंने क्या लिखा है, तुम्हारे आने के बाद, यहाँ पहले था यहाँ बाद है, तुम्हारे आने के बाद मैं घर गया था, तो तुम्हारे आने के बाद मैं घर गया था, मतलब मेरा जो घर जाना है वो बाद में हुआ था और तुम्हारे आने का जो काम है वो पहले हुआ था, ठीक है। तो जो पहले काम हुआ था उसको हम पास्ट, अ, पास्ट में बना, पास्ट परफेक्ट में बनाएंगे, ठीक है। तो मेरा जो घर जाना हुआ था ये बह-, पहले काम बाद में काम हुआ था, तो इसको हम पहले बनाएंगे, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए तुम्हारे आने के बाद मैं घर गया था, ठीक है। तो बाद वाला जो है इसको आफ्टर के साथ बनाना है, हैड वाला हमारा पहले, हैड वाला भी बाद में बनेगा क्योंकि देखो आफ्टर के बाद ही हैड वाला बना है। सो हम यहाँ लिख सकते हैं, और साथ साथ में हमें नेगेटिव भी देखना है तो हम यहाँ नहीं लिख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें बनाना पड़ेगा मैं घर नहीं गया था, यानी I did not. देखो मैंने यहाँ पे रूल में लिखा है हम did not use करेंगे because मैं क्या बना रहा था, मैं घर नहीं गया था, I did not go. अब डिड लग गया तो वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लग जानी है, ठीक है। I did not go to home, I did not go to home after, after, after you had come, you had come, ठीक है। जब तुम आ गए थे उसके बाद मैं घर नहीं गया था। इस तरह से हमारा सेंटेंस बनेगा। मैं फिर से आपको समझाना चाहता हूं, देखो I had not gone, देखो यहां भी यही सेंटेंस पहले बना है लेकिन ये बिफोर की वजह से यहां पे हैड यूज हुआ है। जब आफ्टर लग रहा है तो हैड जो है वो बाद में यूज हो रहा है, बस यही ध्यान रखना है आपको। देखो सेंटेंस बिल्कुल सेम है, देखो यहाँ पे हैड है और यहाँ पे did use हुआ है, बट जब ये हैड कब यूज हुआ है यही ध्यान मैं समझाना चाहता हूँ आपको कि बिफोर के साथ ये हैड यूज हो रहा है, ठीक है। अगर बिफोर है यानी कि पहले हैड यूज होगा, अगर आफ्टर है तो हैड कहाँ यूज हो गया है, बाद में यूज हो गया है। बस यही आपको ध्यान देना है, ठीक है। नेक्स्ट सेंटेंस हम देखते हैं इंट्रोगेटिव, ठीक है। तो इंट्रोगेटिव सेंटेंस का हम एग्जाम्पल बहुत ध्यान से समझते हैं। देखो, क्या मेरे आने के बाद वह स्कूल गया था, वह स्कूल गया था, इसको हम हमेशा पहले ही बनाएंगे, इसमें भी हम इसको पहले ही बनाएंगे। ध्यान से आपको क्या समझना है, अगर बाद लिखा गया है तो हैड वाला जो सेंटेंस बनेगा वो बाद में बनेगा, यानी यहाँ बनेगा। अगर पहले लिखा गया है तो हैड वाला सेंटेंस पहले बनेगा, यानी यहाँ बनेगा। अब ये सेंटेंस चूंकि मैंने क्या बताया, वह स्कूल गया था या नहीं गया था, यही वाला हम यहाँ पहले लिखेंगे, तो इसी के साथ हैड और डिड का हम यूज किस तरह से करेंगे वो बाद और पहले के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है, बाद और पहले के ऊपर डिपेंड करता है। तो इसको हम बना के एक एग्जाम्पल दिखाते हैं। जैसे लिखा गया है वह स्कूल नहीं गया था, और यहाँ साथ में क्या लिखा गया है बाद में। इसका मतलब जब बाद वाला हम यूज करेंगे तो यहाँ पे देखो सब्जेक्ट के साथ हम डिड यूज कर रहे हैं, ठीक है। वह स्कूल नहीं गया था, ठीक है, तो वह स्कूल नहीं गया था सबसे पहले हम ये बनाएंगे। तो जब हम इसको बनाएंगे तो हम सबसे पहले इसको यूज करेंगे। अब चूंकि क्या वह स्कूल नहीं गया था, सेंटेंस हमारा क्या बनना चाहिए, क्या वह स्कूल नहीं गया था मेरे आने के बाद, इस तरह से होना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे हम यूज करेंगे did he not go to school, did he not go to school. समझ में आई बात? देखो हमने क्या बताया, जब भी बाद लिखा होगा तो पहले वाले सेंटेंस में हम हैड नहीं लगाएंगे, यानी कि हम डिड का यूज कर लिए। Did he not go to school after, after I had, I had come, ठीक है। तो यहाँ पे हमने हैड लगाया बिकॉज ऑफ दैट कि आफ्टर का मतलब है कि जो हैड है यानी हेल्पिंग वर्ब जो हमारी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की है वो बाद में यूज होगी। क्लियर? अब इस, इसी सेंटेंस को अगर हमें क्या लिखा है यहाँ पे पहले के साथ, तो हम कैसे यूज करेंगे, देखो ध्यान से। हम यहाँ पे क्या लिखे है, यहाँ सेंटेंस क्या है, वह स्कूल क्यों नहीं गया था, तो हमारा इंट्रोगेटिव ये है। तो सबसे पहले हम क्यों की English लिखेंगे यानी वाई। अब बात आती है कि ये पहले लिखा है ना, मतलब जो हैड है ये पहले वाले सेंटेंस के साथ लगेगा। तो why had he not go to, go to school, why had he not gone to school. Gone क्यों लगेगा, बिकॉज हैड के साथ हम यूज कर रहे हैं। Gone to school, school before, before I came, हम क्या यूज करेंगे, आई केम, मतलब मेरे आने के पहले वह स्कूल क्यों नहीं गया था। इस तरह का सेंटेंस हम बनाएंगे एंड क्वेश्चन मार्क तो मैंडेटरी है। तो दोस्तों ये था पूरा का पूरा सेशन हमारा। आई होप आपको चीज़ें समझ में आए होंगी। अगर नहीं समझ में आई तो प्लीज़ रिकॉल करो पूरा वीडियो, फिर से से देखो। अगर आपको पूरा समझ में आएगा तो ऐसे बहुत सारे सेंटेंस आपको मिलेंगे। एंड एक चीज़ रिमेंबर करना, ये सारे के सारे सेंटेंस कॉम्प्लेक्स में होते हैं, इसलिए थोड़ा सा समझना अभी मुश्किल हो रहा होगा, बट जब complex, compound and simple sentence आपको पढ़ाया जाएगा तो आपको बहुत ईजिली समझ में आएगा, ठीक है। हम लोग नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस के साथ। तब तक के लिए thank you, thank you so much.